सफर की हद है जहाँ तक कि कुछ निशान रहे, चले चलो कि जहाँ तक ये आसमान रहे, और यूँ उठाए कदम और आ गई मंजिलें, मज़ा तो तब है जब पैरों में कुछ थकान रहे, मज़ा तो तब है जब पैरों में कुछ थकान रहे। नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम और हर हर महादेव। मैं नीतीश नंदनी Basic Siksha के इस ऑनलाइन परिवार में आपका स्वागत करता हूँ। तो कैसे हैं आप सब लोग और कैसा रहा आपका बीता हुआ कल? अच्छा ही बीता होगा, अच्छा ही रहा होगा। तो देखिए भैया, CUET ने रणक्षेत्र तो खोल दिया है, रणक्षेत्र तैयार कर दिया है। अब उस कुरुक्षेत्र में लड़ना आपको है। हथियारों को अपने पैना करना शुरू कर दीजिए, अपने तर्कस में तीर भरना शुरू कर दीजिए। यहाँ भरने का तीर मतलब ये नहीं कि आप तीर भरना लग, तीर, तीर भरने लगे, नहीं, मतलब ये है कि आप अपने सब्जेक्ट्स को तैयार करना शुरू करिए, आप अपने डोमेन सब्जेक्ट को तैयार करना शुरू करिए, आप अपने Language को तैयार करना शुरू करिए। जो सब्जेक्ट लेना चाहते हैं, जनरल टेस्ट लेना चाहते हैं, डोमेन लेना चाहते हैं, Language लेना चाहते हैं, जो आप चाहते हैं, जिस कैटेगरी में जाना चाहते हैं, उनको तैयार करना शुरू करिए। वही आपके हथियार हैं और वही उस कुरुक्षेत्र में आपके लड़ने में आपकी सहायता करेंगे। तो चलिए, उसी कुरुक्षेत्र के मैदान में जब आप खड़े होंगे तो आपके पास हथियार चाहिए, और हथियारों के लिए हमने आपको एक ऑलरेडी एक वीडियो जो है जनरल टेस्ट के उसमें भेज दिया है आप तक। अब एक और जो है मुद्दा है वो ये आता है कि कौन-कौन से ऐसे विश्वविद्यालय हैं, कौन-कौन सी ऐसी Universities हैं जो केवल कहती हैं कि भैया ना हमें जनरल टेस्ट चाहिए ना हमें डोमेन चाहिए, हमें आप Language ले लीजिए और वो Language लेकर के आइए और हम आपको Admission दे देंगे। तो आज बात करेंगे हम उन्हीं विश्वविद्यालयों की जो केवल और केवल Language मांगते हैं, केवल और केवल एक Language दीजिए और विश्वविद्यालय में Admission ले लीजिए। तो चलिए कुछ विश्वविद्यालयों की चर्चा कर लेते हैं। देखिए ये थोड़ा छोटा दिख रहा होगा तो थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं आपके लिए। ये एक तरफ Universities के नेम लिखे हैं, कौन सी सेंट्रल है कि स्टेट है, और एक तरफ ये किसमें ऑनर्स कर रहे हैं और क्या Language चाहिए आपको। अगर हम central university of Himachal Pradesh और की बात करें तो ये central university है। हिमाचल प्रदेश की बात कर लें तो देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि अगर आपको संस्कृत ऑनर्स करना है, BA संस्कृत ऑनर्स करना है, तो आपको Language यहां नहीं लेना है, यहां केवल संस्कृत डोमेन के रूप में ले लेंगे, ना जनरल टेस्ट चाहिए ना Language चाहिए, केवल संस्कृत Language को डोमेन के रूप में ले लेंगे तो आप central university of Himachal Pradesh के इन दोनों सेक्शन में, मतलब आपको शास्त्री करना है अगर BA से, central university of Himachal Pradesh से, तो केवल संस्कृत डोमेन ले लीजिए आप, उसके बाद आपका काम हो जाएगा। ये एक स्पेशल केस है, इसलिए इसको सबसे ऊपर हमने रख दिया, आपको डिस्कस कर दिया कि केवल संस्कृत डोमेन लेना है, ना आपको Language लेना है, ना आपको जनरल टेस्ट चाहिए, केवल संस्कृत डोमेन ले लीजिए। तो central university of Himachal Pradesh से आप शास्त्री कर सकते हैं और साथ ही साथ आप संस्कृत ऑनर्स कर सकते हैं। लेकिन अगर दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो मिजोरम यूनिवर्सिटी की बात कर ले तो ये चार कोर्सेज में मिजोरम यूनिवर्सिटी को टारगेट करिए आप। central university है, क्या क्या अगर आपको BA इंग्लिश में करना है तो आपको केवल एक इंग्लिश Language अगर आप ले लेंगे तो आपका काम यहां हो जाएगा। केवल अगर एक इंग्लिश Language लेंगे तो आप central university of Mizoram में जा सकते हैं।
उसके बाद देखिए अगर आपको BA इन एजुकेशन में जाना है तो केवल इंग्लिश Language ले लीजिए, BA इन एजुकेशन को भी टारगेट कर लेंगे यहीं से। BA इन मीजो करना है तो भी आपको इंग्लिश लेना होगा, और BA इन फिलॉसफी करना है तो भी आपको इंग्लिश लेना होगा, और साथ ही साथ BA इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में जाना है तो भी आपको इंग्लिश लेना होगा। यानी कि मिजोरम Universities कहती है कि आपको अगर इंग्लिश एजुकेशन, मीजो, फिलॉसफी और एडमिनिस्ट्रेशन में जाना है तो इन चारों कोर्सेज में अगर आप मिजोरम Universities में Admission लेना चाहते हैं तो केवल और केवल एक इंग्लिश Language लीजिए, कोई कुछ मत लीजिए, केवल अंग्रेजी से आप Language में परीक्षा दे दीजिए, आपको आसानी से Admission मिल जाएगा। सोचिए कितना आसान है, ठीक है। अगला देखते हैं आगे, अगर हम विश्व भारती विश्वविद्यालय की बात कर लें, कलकत्ता में है भैया ये, मतलब पश्चिम बंगाल में बेसिकली central university है विश्व भारती यूनिवर्सिटी। यहां पर अगर आप BA ऑनर्स इन संस्कृत करना चाहते हैं तो केवल संस्कृत Language लीजिए, BA ऑनर्स इन संस्कृत में आप कर लेंगे। बाकी ना जनरल टेस्ट चाहिए, ना Language और कोई चाहिए, हिंदी भी नहीं चाहिए, इंग्लिश भी नहीं चाहिए, केवल संस्कृत चाहिए, और ना ही आपको डोमेन लेना होगा, ठीक है। BA ऑनर्स इन बंगाली करना चाहते हैं, जो बंगाली बंगाली से ऑनर्स करना चाहते हैं, उनके लिए सबसे अच्छा यही है कि आप एक बंगाली Language ले लीजिए, ना आपको जनरल टेस्ट की जरूरत है, ना आपको किसी और चीज की जरूरत है, ना डोमेन की जरूरत है। सिंपल सा बंगाली Language लीजिए और BA ऑनर्स इन बंगाली में कर सकते हैं central university विश्व भारती से, ठीक है। अब यहां पर कुछ Universities जो हैं वो स्टेट Universities भी हैं, उनको देख लेते हैं भैया। ये चार पांच स्टेट Universities हैं, इनको देखिए क्या कह रही हैं। कह रहे हैं कि अगर आप cluster university of Srinagar, cluster university of Srinagar ये चार कोर्सेज में आपको Admission देती है। क्लस्टर यूनिवर्सिटी ऑफ श्रीनगर ये स्टेट यूनिवर्सिटी है, याद रखिएगा, ठीक है, सेंट्रल नहीं है। अगर आप यहां पर BA इंग्लिश लिटरेचर में करना चाहते हैं तो इंग्लिश Language ले लीजिए, डोमेन की जरूरत नहीं है, ना जनरल टेस्ट की जरूरत है। उर्दू में करना चाहते हैं BA तो उर्दू ले लीजिए Language में। अगर आप अरबिक में करना चाहते हैं तो अरबिक ले लीजिए Language में, और अगर आप कश्मीरी में करना चाहते हैं तो कश्मीरी Language ले लीजिए। और एक Language लेकर के आप जो हैं इन चार कोर्सेज में अलग-अलग Language ले लेंगे और चारों कोर्सेज में आपको Admission मिल जाएगा। ना आपको डोमेन चाहिए, ना आपको जनरल टेस्ट चाहिए। कस, ये जो कश्मीर श्रीनगर यूनिवर्सिटी है, cluster university Srinagar state university है, ये कहती है कि इंग्लिश में लिटरेचर में करना है तो इंग्लिश Language ले लीजिए, उर्दू में BA करना है तो उर्दू ले लीजिए, अरबिक में करना है तो अरबिक ले लीजिए, और कश्मीरी में करना है तो कश्मीरी ले लीजिए। ये चारों में से कोई Language लीजिए और उसमें आप BA कर सकते हैं, ठीक। ऐसे ही आप देखेंगे तो विक्रम यूनिवर्सिटी, ये भी स्टेट Universities है, विक्रम यूनिवर्सिटी, ये क्या कहती है, कहती है अगर आपको BA इन संस्कृत करना है तो संस्कृत Language ले लीजिए, BA इन जो ज्योतिर्विज्ञान में करना है तो भी आप संस्कृत ले लीजिए, और BA इन वैदिक स्टडी में करना है तो भी संस्कृत। मतलब संस्कृत Language अगर आप ले लेते हैं तो इन तीन कोर्सेज में आपको Admission दे देगी। कौन दे देगा? विक्रम यूनिवर्सिटी, स्टेट यूनिवर्सिटी से, ठीक है।
तो इस तरीके से ये देखिए, ये हमने जो अभी आपको बताया वो यही है कि Language लेकर के आप इतने कोर्सेज में Admission ले सकते हैं। Language लेकर के आप केवल Language लेके इतने कोर्सेज में Admission ले सकते हैं। लेकिन अगर आप मेरी बात मानेंगे तो हम आपसे एक चीज जरूर कहेंगे। देखिए जनरली होता क्या है कि आप Language लेते हैं, मेरा मानना यह कि आप कम से कम दो Language ले, स्पेशल केस की बात छोड़ दीजिए, लेकिन अगर आपको बंगाली पढ़ना है तो उसकी बात छोड़ देते हैं, संस्कृत पढ़ना है तो उसकी बात छोड़ देते हैं, संस्कृत पढ़ना है तो आप संस्कृत ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जनरली अगर मतलब नब्बे प्रतिशत अगर Universities को आप कवर करना चाहते हैं तो आप दो Language ले लीजिए, एक इंग्लिश ले लीजिए, एक हिंदी ले लीजिए। जनरल टेस्ट हमने कल बता ही दिया, तो अगर आप जनरल टेस्ट और दो Language ले लेते हैं तो आप मैक्सिमम Universities को कवर कर लेंगे। अब बताइए, मान लीजिए आपने इंग्लिश Language ले लिया और जनरल टेस्ट ले लिया, तो आप BHU को कवर कर ले रहे हैं, कवर कर, कर ले रहे हैं, सिंपल सी बात है। और अगर आपने इंग्लिश Language ले लिया तो इंग्लिश के साथ साथ आप इन चारों Universities को, मिजोरम Universities को भी कवर कर ले रहे हैं। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि आप ये स्पेशल केसेस हैं हमने बता दिए, लेकिन अगर मेरी राय मानेंगे तो हम यही कहेंगे कि आप कम से कम दो Language जरूर ले लीजिए, एक इंग्लिश ले लीजिए, एक हिंदी ले लीजिए, और बाकी स्पेशल केसेस में आपको हमने बता दिए इन Universities में ये ये Language चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब अगला वीडियो जब हम मिलेंगे आपसे तो अगले वीडियो में अगली जानकारी आपको देंगे, ठीक है। एक चीज और आपको जाते जाते हम बता दें आपको भैया कि ये हमारा योद्धा बैच है, ठीक है। ये देख रहे होंगे आपको योद्धा बनाने के लिए तैयार खड़े हैं हम लोग, ठीक है। योद्धा तो बना ही देंगे, कुरुक्षेत्र के मैदान में ऐसा उतारेंगे ना कि खाली बस समझ जाइए आपके तर्कस से तीर निकलेगा और सामने एनटीए के सारे क्वेश्चन को धुआं धुआं कर देगा, ठीक है। योद्धा बैच है, पच्चीस सौ रुपए का बैच है, मात्र पच्चीस सौ रुपए का। अब आपको लगेगा मात्र कैसे होता है, मात्र ही पच्चीस सौ रुपया है, बहुत ज्यादा नहीं है। अट्ठाईस तारीख के पहले अगर ये बैच लेते हैं आप तो दो हजार रुपए में पड़ेगा, ये कोड यूज करना होगा, ठीक है आपको। और पचास दिनों में, ठीक है, मात्र पचास दिनों में हम आपको पूरी CUET की तैयारी करा देंगे, ये गारंटी है हमारी। पचास दिनों में थोड़ी मेहनत हम करेंगे, ज़्यादा मेहनत आप करेंगे, central university में आपको हम पहुंचा देंगे, या अगर स्टेट यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं तो वहां पहुंचा देंगे, जहां जाना चाहते हैं वहां पहुंचा देंगे, उसकी गारंटी हमारी है। लेकिन हाँ, आपको मेहनत करना होगा, अगर आप मेहनत नहीं करेंगे तो हम कितनी भी गारंटी ले लें हम आपको नहीं पहुंचा सकते। तो इसलिए दोनों लोग मिलकर मेहनत करेंगे तो जरूर हम इस मैदान को जीत जाएंगे। तो योद्धा बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं, B A, B S C, B com, B L L B, B pharma, B B A, B tech, B voc और बी सी ए के लिए आपको सारी क्लासेस जो हैं ये मिलेंगी, आपको बाइलिंगुअल क्लासेस रहेंगी दोनों भाषाओं में, ठीक है। टेस्ट डीपीपी रहेगा, लाइव क्लासेस रहेंगी, रिकॉर्डिंग भी मिलेगा क्लासेस का, ठीक है। स्ट्रक्चर शेड्यूल्स रहेगा। बाकी आप हमारे बारे में जानते ही हैं कि हम पढ़ाते कैसा हैं और काम कैसा करते हैं, तो बहुत ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हमारे बारे में जितनी बातें आप जानते हैं उससे ज़्यादा ही हम आपके लिए करेंगे, ये हमारा वादा है, ठीक है। तो चलिए, इतनी सारी चीज़ें आपके लिए हैं, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। हम बार बार आपसे ही कहते हैं कि अगर आपको लगता है कि आपकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है तो हम उनके लिए भी काम करते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट जो है, बिना पैसे के यूट्यूब पर फ्री में क्लासेस भी चलाते हैं, आप वहां से पढ़ करके Admission ले सकते हैं, ठीक है। उसके लिए भी हम तत्पर हैं। और अगर आपको लगता है कि आप ये बैच परचेस कर सकते हैं, बहुत महंगा नहीं है, बहुत मिनिमम कॉस्ट रखा गया है, तो अगर आप इसको परचेस कर लेंगे तो थोड़ा सा और बेहतरीन तैयारी आपकी हो जाएगी। चलिए, लेकिन कोई बात नहीं, ये Language को थोड़ा ध्यान से भरिएगा, ठीक है। और चलिए तब तक अपना ख्याल रखिए, जहां रहिए जैसे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। और हाँ, सबसे बड़ी बात क्या है, खूब पढ़िए, क्योंकि पढ़ने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।